Hello everyone, welcome to our YouTube channel target for IQ. देखिएगा, ये वीडियो बनाने का बेसिक जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो ये है कि आप सभी को paper वन की नॉलेज हो जाए। नेट वाला जो paper वन आता है नेट Jrf में, कि paper वन में क्या क्या आते हैं, यूनिट सभी को पता होगी, सभी को क्या पता होगा कि क्या सिलेबस है, सभी को पता होगा, लेकिन उस सिलेबस उस यूनिट में क्या क्या आता है और क्या नहीं पूछा जाता है, ठीक है, इसके बारे में नॉलेज हमें होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला क्या आता है कि भाई हम सभी के दिमाग में आएगा कि टेन यूनिट है, और टेन यूनिट भी ये छोटी मोटी कोई यूनिट तो है नहीं, है ना। यूनिट में भी अगर आप टीचिंग एप्टीट्यूड में की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड एक यूनिट में, लेकिन उसमें टॉपिक कितने हैं, बहुत सारे टॉपिक हैं, ठीक है। इसी तरीके से रिसर्च एप्टीट्यूड है, तो रिसर्च एप्टीट्यूड में भी एक टॉपिक में बहुत सारी आ, क्या है, एक यूनिट सेकंड यूनिट है, लेकिन टॉपिक बहुत सारे हैं, है ना। तो इसी तरीके से दस यूनिट हैं। तो हमारे साथ में क्या प्रॉब्लम आती है कि भाई हमारे दिमाग में क्या आता है कि हम इतना टेन यूनिट भी करना है, उसके बाद में टेन यूनिट हमारी लॉ की भी है, वो भी कंप्लीट करना है, तो वो सब कैसे कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं आपको एक सिंपल वाला फंडा बता देती हूँ कि हम जि-, जितने भी स्टूडेंट होते हैं सबका बेसिक है कि सबका लेवल ए बी सी, ठीक है। मान लीजिए ये लेवल है, क्या सब्जेक्ट वाइज लेवल बताया मैंने, ठीक है। कुछ चीज़ें क्या होती हैं उनसे ए लेवल पे आती हैं, ठीक है, कि सब्जेक्ट हैं जैसे I P C, C R P C, है ना, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, टॉर्ट हुआ, तो कुछ चीज़ें उनकी फेवरेट हैं तो वो किस नंबर पे होंगी, ए नंबर पे, ठीक है। उसके बाद में सेकंड है कि भाई कुछ चीज़ें उन्हें आती तो हैं, थोड़ी आती हैं थोड़ी नहीं आती हैं, है ना, तो वो किस लेवल पे होगी, वो बी लेवल पे होगी, जो उनकी फेवरेट नहीं है, बस उन्हें समझ में आ जाती हैं। फिर थर्ड वाला क्या होगा कि सी लेवल होगा, जिसमें उन्हें कोई भी जानकारी नहीं होती है, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें कि अगर नेट का paper हम देने जाएंगे तो नेट के paper में क्या होगा कि हम आईपीसी पढ़ लेंगे, कॉन्ट्रैक्ट पढ़ लेंगे, टॉर्ट पढ़ लेंगे, हिंदू मुस्लिम लॉ पढ़ लेंगे, लेकिन कितने सारे सब्जेक्ट ऐसे हैं जो हमें समझ ही नहीं आ पाते, है ना। जैसे बात करें आईपीआर की बात करें, ह्यूमन राइट्स की बात करें, है ना, इसी तरीके से बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे होते हैं, क्लियर। तो इसी तरीके से है भाई हमारा paper वन वाला फंडा, ठीक है। तो यहाँ पर भी ए बी सी, तो यहाँ पर हमें अभी फ़िलहाल अगर हम तैयारी हमने आज से स्टार्ट की है तो हमें ऐसा तो है नहीं कि हमें सब कुछ आता है, हमें समझना होगा। तो जब हम समझेंगे, हम पढ़ेंगे, तो हमें वही सिचुएशन बन जानी है ए बी सी वाली। तो इसी तरीके से आपको नॉलेज करनी है कि ए वाली चीज़ें ए में रहें और बी वाली चीज़ कहाँ पर आ जाए, ए वाले पोर्शन में आ जाए, और सी वाली जो चीज़ें हैं वो हमारे बी वाले पोर्शन में आ जाएं, जिससे कि हम ईजिली अपना paper क्रैक कर सकें, क्लियर।
तो देखिए भाई, यूनिट वन है तो यूनिट वन में बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, एक महीना हमारे पास है, 1 मंथ है, 1 मंथ में आपको पेपर क्लियर करना है। और पेपर भेड़ चाल से तो क्लियर होने वाला नहीं है कि जो हमारे चीज़ें सामने आई हम उसे ही पढ़ने लग गए, है ना। तो इसके लिए आपको बहुत ईमानदारी से, बहुत सच्चाई से मेहनत करनी होगी और एक एक चीज़ को लक्ष्य बना के देखना होगा, ठीक है। तो ये जो वीडियो है ये हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए मैडम ने बनाई हुई है, तो आप उन्हें देख सकते हैं, उन्हें प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा, जैसे ये है हमारा शिक्षण अभिवृत्ति, ठीक है, कि हम एक मंथ में कैसे कर सकते हैं। बात करने वाली हूँ मैं सिर्फ इसी बात पर, ठीक है, कि जैसे हमारा शिक्षण अभिवृत्ति हुआ, टीचिंग एप्टीट्यूड हुआ, तो हमें क्या करना है कि ये बहुत ईजी है, ठीक है, बहुत ईजी है, पूरी चीज़ें जो हैं वो समझने वाली हैं। आप अगर समझेंगे आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। क्या होता है, है क्या भाई कि शिक्षण क्या है, ठीक है। इसके वाला जो नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगी तो उसमें आपको मैं टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड एक थोड़ा सा बताऊंगी कि शिक्षण क्या होता है या उसके लेवल क्या होते हैं, ठीक है, उसके शिक्षण के स्तर क्या होते हैं, ठीक है, ये वाला स्मरण शक्ति, समझ और विचारात्मक, ठीक है। और भाई जो चर होते हैं, ठीक है, चरों का क्या कार्य होता है, तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वाली वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें शिक्षण अभिवृत्ति में क्या समझना है, सबसे पहले हमें समझना है कि शिक्षण क्या होती है, उसकी अवधारणा क्या है, उद्देश्य क्या है, उसके स्तर क्या है, ठीक है। इसी तरीके के बहुत सारे टॉपिक हैं हमारे शिक्षण अभिवृत्ति में। बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है, समझने वाली चीज़ है, समझेंगे आप सारी सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे से ईजिली अटेम्प्ट कर सकते हैं। फिर आता है हमारा रिसर्च एप्टीट्यूड। रिसर्च एप्टीट्यूड को भी हम बहुत ईजिली कर सकते हैं, ठीक है, समझने वाली चीज़ है, स्टार्टिंग में हार्ड लगता है लेकिन अगर हम अच्छे से पढ़ेंगे तो समझ आ जाता है, ठीक है। मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि आपको किस चीज़ पे फोकस करना है, चाहे आप हमारा Crash course लें या ना लें, लेकिन आप कहाँ पर फोकस कीजिएगा इस बात के लिए वीडियो बनाई गई है, ठीक है। फिर है थर्ड वाला कि कॉम्प्रिहेंशन। ईजी है लेकिन नेट वाले पेपर में इतना ईजी नहीं आता है जितना हम सोच के जाते हैं, ठीक है। वहाँ पर क्या होता है कि एक पैराग्राफ दिया लेकिन सारी चीज़ें क्या होंगी समझकर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, ठीक है। बहुत चीज़ें समझनी होती हैं, उसके बाद में क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होता है। इजी है, स्कोर बहुत अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये वाला पोर्शन करना है। फिर कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है, ये मेरा फेवरेट है तो इसलिए मैं सभी को कहूँगी कि हाँ ये इंपॉर्टेंट भी है और फेवरेट भी है और अच्छा भी है, इजी भी है, बहुत ईजिली समझ आता आता है। तो आप ये फोर्थ टॉपिक हो गए, स्टार्टिंग वाली चार यूनिट हो गई, इन्हें बिल्कुल मत छोड़िएगा, इन्हें बहुत अच्छे से किसी भी बुक से, किसी भी जहाँ से आप पढ़ रहे हैं वहाँ से पढ़िए, ठीक है। कोई बैच ज्वाइन कीजिए मत कीजिए, आपकी मर्जी है, ठीक है, लेकिन ये चार टॉपिक, ये चार यूनिट बिल्कुल मत छोड़िएगा। देखिए गणितीय तर्क और अभिवृत्ति वाला जो ये टॉपिक है ये हार्ड होता है, है ना, इतना इजी है नहीं। इसमें आप क्या कर सकते हैं, ब्लड रिलेशन कर सकते हैं, टाइम इतना है, ज़्यादा टाइम है नहीं। अगर आपको मैथमेटिक्स आता है तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर नहीं आता है तो ज़्यादा उलझने की कोई ज़रूरत नहीं है।
क्लियर है? क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है नहीं, आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ सकते हैं बड़े ईजिली। ठीक है, फिर आया भाई हमारा ये युक्ति युक्त तर्क। इसमें समझने वाली चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें समझ में आ जाती हैं, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। ठीक है, तो अगर आप इसे कर सकते हैं तो कर लीजिएगा, अदरवाइज आपकी मर्जी है। फिर है आंकड़ों की व्याख्या, मतलब डाटा इंटरप्रिटेशन वाला टॉपिक। मैंने आपको कहा कि 10 में से अगर आप 7 टॉपिक कर लेते हैं, 7 यूनिट कर लेते हैं, तो आपका नेट Jrf क्लियर होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि 7 यूनिट का मतलब 35 क्वेश्चन, ठीक है, और अगर आपसे अच्छे से आते हैं तो आप 30 क्वेश्चन बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। और रही बात 3 यूनिट की, तो नेगेटिव मार्किंग है नहीं, एक दो क्वेश्चन आप कर सकते हैं, समझ में आ जाते हैं। ब्लड रिलेशन वाला क्वेश्चन आराम से हो जाता है, डीआई आता है तो बना लीजिए, नहीं आता है तो छोड़ दीजिए। ठीक है, इस यहाँ पर भी कोई ऐसे हार्ड क्वेश्चन नहीं आते हैं एवरेज के, ठीक है, एवरेज वाले क्वेश्चन आएँगे आपको कि औसत निकालना है, ठीक है, और आपको अनुपात वाले क्वेश्चन आते हैं, रेशियो वाले क्वेश्चन आते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं। इसके बाद में है सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, किससे रिलेटेड है? आईसीटी से रिलेटेड है। ठीक है, आजकल आपको पता ही है जब से कोरोना काल हुआ तो कहाँ पर शिक्षा कैसे प्रदान की जाने वाली की जाने लगी, आईसीटी से दी, दी जाने लगी, है ना। तो अब क्या है, क्वेश्चन कहाँ से पूछेगा? आईसीटी से पूछेगा कि कौन कौन से पहलू हैं, कैसे पढ़ा सकते हैं, स्वयं संप्रभा से पढ़ाते हैं, है ना, आईसीटी बेस्ड शिक्षा कैसे होती है। क्लियर है? तो इससे रिलेटेड ये पोर्शन है, ये भी इम्पोर्टेंट है और समझ में आ जाता है। ठीक है, डिजिटल वाली बात करता है। फिर है लोक विकास और पर्यावरण, ये किससे रिलेटेड है? इन्वायरमेंट से रिलेटेड वाला ये टॉपिक है। इसमें मॉन्ट्रियल वाली जो संधि हुई है, ओजोन, ओजोन से रिलेटेड, ठीक है, कितनी परतें हैं हमारे वायुमंडल में, ठीक है, ये सारी बातें, कौन कौन से पर्यावरण में कौन कौन से क्या होते हैं, ठीक है, किस तरीके के प्रदूषण होते हैं, कौन सा सस्टेनेबल गोल कौन से हैं, ये सारे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। फिर है हायर एजुकेशन, इसमें क्या है, हायर एजुकेशन में कुछ प्राचीन वाली बातें पूछ ली जाती हैं कि प्राचीन समय में शिक्षा कैसी थी और अभी आधुनिक शिक्षा से रिलेटेड जितने भी मतलब जितने भी कुछ, जैसे अभी हायर एजुकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट कि हायर एजुकेशन है ना, कि हायर एजुकेशन की पॉलिसी आई 2020 की, है ना, तो इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लिए जाएँगे। तो यहाँ पर क्या होता है, हायर एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं वहाँ पर पाँच क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इनिशिएटिव क्या लिए हैं गवर्नमेंट ने, है ना, हायर एजुकेशन क्या होती है, इससे रिलेटेड ही सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर है? तो देखिएगा ये टेन यूनिट है, आप हर यूनिट का कितने मार्क्स होते हैं, हर यूनिट के पाँच क्वेश्चन आते हैं, हर क्वेश्चन के दो मार्क्स होते हैं, fifty question multiply two is equal to hundred, ठीक है, सौ क्वेश्चन, सौ नंबर के हमारे पचास क्वेश्चन होंगे, ठीक है, दो सौ क्वेश्चन 200 नंबर के 100 क्वेश्चन हमारे मेन पार्ट से होंगे, हमारे लॉ वाले सब्जेक्ट से होंगे, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा आपको कैसे तैयारी करनी है, बहुत लेकिन बहुत अच्छे से कीजिएगा, मेहनत कीजिएगा, ईमानदारी से कीजिएगा, ठीक है। और अगर आप हमारा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल दे दी गई है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। हिंदी और मीडियम, हिंदी मीडियम में और इंग्लिश मीडियम में दोनों में स्टार्ट किया गया है, पेपर वन के लिए भी और पेपर सेकंड के लिए भी, ठीक है। All the best for your examination, thank you so much.